फालो और वेलकम फ्रेंट्स Microsoft Excel सिखने की सेरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है और Microsoft Excel में मैं आज आपको दिखाऊंगा वो शॉर्ट की जिनकी मदद से आप currency के format में बदल सकते हैं ऐसा मैंने पहले भी बताया है लेकि जनरल लंबर उसे बनाना हो तब क्या करेंगे currency के format में तो बदल लेंगे फिर जनरल लंबर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे और उसमें अगर कोई scientific format हमें लेकर आना हो तो क्या करेंगे तो अलग-अलग तरीके से मैं आपको बताऊंगा अब देखें यहाँ पर price की बाताईगी तो यहाँ पर कुछ price मैं डाल देता हूँ like keyword की price है दो सो 23 रुपए मान लीजे है ठीक है अब यहाँ पर देख सकते हैं यह currency के format में आ रहा है क्योंकि मैंने इसे currency बना रखा है ठीक है अब फिर नीचे आता हूँ नीचे जैसे ही आऊँगा तो यहाँ पर आप बात होगी mouse की तो यहाँ पर 200 रुपए कर देता हूँ और यहाँ पर देखें यह currency के format में नहीं आ रहा है LCD की बात करें तो यहाँ पर 7000 रुपए की LCD है यहाँ पर भी नहीं आ रहा है थम ड्राइब की बात करें तो 900 का थम ड्राइब है LED की बात करें तो यहाँ 12000 रुपए की LED है ठीक है तो यह हमने कर दिया उपर वाला के वाल currency के format में आ रहा है अब देखिए shortcut की जिसकी मदद से इस currency के format को हम general format में बदल सकते हैं आपको keyboard से प्रेस करना है Ctrl, Shift और Tindle बटन ठीक है Ctrl, Shift और यह Tindle बटन आपको एकदम left side में alpha numeric की जो 1 होता है उसके ठीक पहले मिलेगी ठीक है तो आपको Ctrl, Shift और Tindle बटन प्रेस करना है जैसे ही मैंने प्रेस किया तो देख सकते हैं कि यहां पर इसका format बदल गया यनकी यह numeric format में आ गया अगर आपको इसको वापिस से सारे को currency बनाना हो तो आपको क्या करना है आपको keyboard से प्रेस करना है Ctrl, Shift और Dollar तो Ctrl, Shift और Dollar प्रेस किजिए सब जो है currency के format में आ जाएगा Ctrl, Shift और Exponent का जो बटन होता है उसको आपको प्रेस करना है यह Exponent का बटन आपको Alpha Numeric Key 6 वाले पर मिल जाएगा तो प्रेस किजिए Ctrl, Shift और 6 जैसे ही प्रेस किया तो यह देख सकते हैं यह कुछ इस format में आ गया Scientific format में आ गया यह देख सकते हैं ठीक है और इसको वापिस से Change करना है General format में तो हम वापिस से क्या प्रेस करेंगे अगर Currency बनाना है तो Ctrl, Shift डॉलर और अगर General format बनाना है तो Ctrl, Shift और Tindle बटन प्रेस करेंगे तो Ctrl, Shift और Tindle बटन में प्रेस कर देता हूँ तो यह देखिए अब यह General बन गया